नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। 12,000 से 50,000 तक ट्रैक्टरों ने दिल्ली को घेर लिया है। वहीं पर amit shah ने बड़ा ऐलान किया। अभी मैं आपको एक्सक्लूसिव वीडियो दिखाने वाला हूं कि इस समय दिल्ली में किस तरह से किसानों ने हुड़दंग करना शुरू कर दिया है, क्योंकि कल 26 जनवरी है और 50,000 ट्रैक्टरों का खर्चा जो हमने आपको बताया था कल, जो पंजाब से चलकर और भी अन्य राज्यों से चलकर दिल्ली पहुंचेंगे, उनका खर्चा हमने आपको बताया था लगभग बासठ करोड़ रुपए। जी हाँ, बासठ करोड़ रुपए खर्चा सिर्फ आया था। बासठ करोड़ उनचास हजार रुपये का खर्चा सिर्फ पेट्रोलिंग पर आया था। यानी कि स्पष्ट है कि इतने पैसे कहाँ आएंगे, ये तो जांच का विषय है। लेकिन आज किसानों ने दिल्ली घेर कर और वहीं पर amit shah ने जो ऐलान किया है उसकी एक्सक्लूसिव वीडियो देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। अभी हम आपको जोड़ रहे हैं दिल्ली से, क्योंकि अभी-अभी जो आंकड़ा है वो 12,000 ट्रैक्टरों पर सवार होकर किसानों ने दिल्ली में किलेबंदी कर दी है। अभी मौजूदा मैं आपको हाल बता रहा हूं तो लगभग 12,000 ट्रैक्टर पहुंच चुके हैं और कल तक 50,000 ट्रैक्टर पहुंचने की ऐलान भी कर दिया गया है। बता दूं आपको, दिल्ली में किसानों की ट्रैक्टर रैली के मद्देनजर खुफिया एजेंसियों को कोई इनपुट्स दिए गए हैं। इसके अलावा कानून व्यवस्था की स्थिति न बिगड़े, इसीलिए कड़े सुरक्षा व्यवस्था का भी बंदोबस्त कर दिया है। क्योंकि किसान जिस तरह से वहां पर, ये किसान नहीं है लेकिन जब किसान का नाम है तो कहना ही पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने वहां पर किलेबंदी करना शुरू कर दिया है। बता दूं, आखिरकार दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शनकारी किसानों को ट्रैक्टर रैली की अनुमति दे दी है। जी हाँ, ये बड़ी खबर है। दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शनकारी किसानों को ट्रैक्टर रैली की अनुमति दे दी है। इसे किसान गणतंत्र परेड भी कहा जा रहा है। 26 जनवरी को होने वाली इस रैली के लिए पुलिस समेत रिजर्व फोर्सेस की भी शॉर्ट नोटिस पर मूव के लिए तैयार होने के लिए कहा गया है। गणतंत्र दिवस परेड के ठीक बाद शुरू होने वाली इस रैली के लिए पुलिस ने 3 विस्तृत रूट बनाए हैं। रविवार को दिल्ली की सीमाओं पर करीब 12,000 ट्रैक्टर जमा थे। हालांकि रैली में कितने शामिल होंगे पुलिस ने अभी कोई पक्का इरादा नहीं बताया है कि लगभग 50 से 60,000 ट्रैक्टर हो सकते हैं, जिनका खर्चा हमने आपको कल ही बताया था लगभग बासठ करोड़ उनचास हजार, ए, रुपये लगभग बताया गया था। तो यानी स्पष्ट है कि इतने पैसे कहां से आएंगे। लेकिन आज जिस तरह से किसानों ने घेराबंदी आज से ही कर दी है, क्योंकि परेड कल है, लेकिन आज ही दिल्ली बॉर्डर पर 12,000 ट्रैक्टर पहुंच चुके हैं और आंकड़ा 50,000 बताया जा रहा। बता दूं ट्रैक्टर रैली के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं।
सिंध बॉर्डर पर निकलकर रैली कांझावाला, बवाना और चंदी बॉर्डर कैंपी एक्सप्रेस से होकर निकलेगी और फिर वापस लौटेगी। टिकरी बॉर्डर से ट्रैक्टर्स का जत्था नागलोई जाएगा, फिर नजफगढ़ और वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे से होते हुए वापस लौटेगा। गाजीपुर बॉर्डर से रैली निकलकर छप्पन फुट रोड, अप्सरा बॉर्डर, हापुड़ से निकलेगी और वापसी में केएमपी वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे होते हुए लौटेगी। रविवार को पड़ोसी राज्यों में हजारों ट्रैक्टर्स दिल्ली की तरफ बढ़ते देखे गए हैं। पंजाब, हरियाणा, यूपी, राजस्थान जैसे राज्यों से किसान ट्रैक्टर को लेकर दिल्ली पहुंच रहे हैं। कुछ किसानों ने तीन से पांच ट्रैक्टर्स ट्राली एक साथ ही जोड़ रखी है ताकि ईंधन बचाया जा सके, यानी कि ईंधन बचाने की भी कोशिश की जा रही है। प्रदर्शनकारी किसान लगातार 26 जनवरी को निकलने वाली रैली का रिहर्सल कर रहे हैं। ये जिस तरह से यूपी बॉर्डर की हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जिससे कि स्पष्ट है कि किसान आंदोलन में बड़ा धमाका होने वाला है, क्योंकि दिल्ली आ जाएगी सेना के अंडर में, और जब दिल्ली सेना के अंडर में होगी तो इनका क्या हाल होगा। बहरहाल प्रशासन ने इन्हें अनुमति दे दी है कि इनको रास्ता भी बता दिया गया है कि इनको ट्रैक्टर मार्च निकालना है तो इस रूट से ये ट्रैक्टर मार्च निकालेंगे और वैसे ही वापस हो जाएंगे। लेकिन देखना है कि इनका ट्रैक्टर मार्च सिर्फ ट्रैक्टर मार्च है या फिर ये कुछ और धमाका करने वाले हैं, क्योंकि खुफिया इनपुट्स दिखाते हैं कि pakistan में पलने वाले आतंकी समूह इस ट्रैक्टर रैली को निशाना बना सकते हैं। शरारती तत्वों की वजह से कानून व्यवस्था खतरे में पड़ सकती है। फिलहाल बेहद सख्ती से बैरिकेडिंग कर दी गई है। निर्धारित रूट्स के अलावा ट्रैक्टर्स को और कहीं से जाने नहीं दिया जाएगा। स्पॉट पर भारी पुलिस फोर्स तैनात रहेंगे। बता दूं, किसान यूनियन के साथ समझौते के बाद सैद्धांतिक रूप से ट्रैक्टर, ट्रैक्टर रैली की मंजूरी दे दी गई है। प्रदर्शन स्थलों से अस्थायी तौर पर सुरक्षा प्रबंध हटाए जाएंगे। ट्रैक्टर्स के आर्टिलियर पेरिफेरल रोड्स और औसतन 70 किलोमीटर तक नहीं आने दिया जाएगा। यूनियनों के वॉलंटियर्स भी दिल्ली, यूपी और हरियाणा पुलिस के साथ मिलकर काम करेंगे। अब तक 12,000 ट्रैक्टर्स का अनुमान है। अंतिम आंकड़े 25 जनवरी की शाम यानी आज की शाम को कंफर्म हो जाएगा। दिल्ली पुलिस के प्रवक्ता और स्पेशल कमिश्नर दीपक पाठक ने कहा कि उन्होंने किसान यूनियनों के साथ एक लिस्ट साझा की है जिसमें इन इंतजामों का जिक्र है जो रैली को शांतिपूर्ण तरीके से निपटाने के लिए जरूरी है। पाठक के मुताबिक शांतिपूर्ण रैली निकालना एक चुनौतीपूर्ण काम होगा, लेकिन एरिया सिक्योरिटी चेक्स, फोर्सेस की तैनाती और मेडिकल इमरजेंसी के लिए इंतजाम किए जा रहे हैं। यानी स्पष्ट है कि फोर्स वहां पर लगा दी गई है और अगर फोर्स लगी है तो इनका जो हुड़दंग करने का प्लान है वो शायद नहीं हो पाएगा, जिससे कि स्पष्ट है कि ये लोग किसान के नाम पर जिस तरह से आज इतना खर्चा कर रहे हैं और यही लोग लॉकडाउन में रो रहे थे, तो यानी कि ये किसान नहीं बल्कि बिचौलिए हैं, लेकिन सरकार की नज़रें इनके ऊपर है। सुरक्षा व्यवस्था सारी इंतजाम कर दिए गए हैं और ट्रैक्टर भी उसी रूट से निकलेगा जो रूट निर्धारित किया जा चुका है, यानी कि जहां मर्जी वहां ये ट्रैक्टर मार्च नहीं निकाल सकते, लेकिन वहीं पर जो रूट निर्धारित किए गए हैं वो भी विवादित है। किसान भी उस रूट पर न चलने का निर्णय ले रहे हैं, लेकिन अब जब पुलिस प्रशासन ने बता दिया है कि उसी रोड पर ये ट्रैक्टर मार्च निकाल सकते हैं तो इन्हें वही रूट अपनाना पड़ेगा। अगर ये इधर-उधर होने की कोशिश करते हैं तो कहीं ना कहीं ये उनके लिए दर्दनाक साबित होगा, क्योंकि वहां पर पुलिस नहीं बल्कि सेना खड़ी होगी और सेना के सामने अगर ये इधर की उधर करते हैं तो सेना इनका इधर का उधर कर देगा और इनका मार्च वहीं पर वहीं ठप हो जाएगा। बाकी आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय रखिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि जब आप वीडियो को शेयर करेंगे तो सच्चाई सबके सामने होगी। और आज लगभग पचास हजार ट्रैक्टर जो बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं उनको तो पहुंच ही रहे हैं, लेकिन इनका खर्चा जो आसमान छू रहा है, यानी स्पष्ट है कि कुछ बड़ी और लंबी चौड़ी फंडिंग भी हुई है। बाकी आपकी क्या राय है, बने रहिए ONLY NEWS NATION के साथ। आज हम आपको किसानों की लाइव अपडेट की बड़ी खबरें दिखाएंगे। किसान इस समय क्या कर रहे हैं दिल्ली बॉर्डर पर, हर खबर आपके पास होगी, क्योंकि इस समय ट्रेंडिंग मुद्दा बन चुका है न्यूज का किसान आंदोलन। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में राय लिखिए, वीडियो को शेयर कीजिए, बने रहिए ONLY NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं Manas Mishra, the news ocean का मैनेजिंग डायरेक्टर, आपके लिए एक ऐसी पत्रिका पहली बार आई है जो सिर्फ सच दिखाएगी।
कृषि कानूनों पर मचा है घमासान, हो रही हैं मनगढ़ंत बातें। मैं अंकित मिश्रा, पढ़िए मेरा आर्टिकल इस मैगजीन में फैक्ट के साथ।
यूपीएससी के एस्पायरेंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जाकर के। इस नए लेख में आपको मिलेगा नए संसद भवन के निर्माण से संबंधित सारी जानकारी।
मैं विशाल यादव, आप तक आप लोगों ने हमें टीवी पे देखा, लेकिन अब हमारे लेख आपको दिखेंगे इस मैगजीन में।
मैं Ranjeet Prasad, reporter the news ocean, हम आपको दिखाएंगे किसान आंदोलन के बीच में जिहादी कांड।
सब्सक्राइब करें द न्यूज ओशियन, खबरों का समंदर।